Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। sochalay yojana 2023 में दिव्यांगों को भी शौचालय बनाने के लिए बारह हज़ार रुपये मिलेंगे और इसकी पहली किस्त का पैसा जल्द ही जारी होने वाला है। और दिव्यांगों के साथ किन किन लोगों को शौचालय की जो बनाने की किस्त है वह मिलेगी, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो अगर आप दिव्यांग हैं और आपका शौचालय नहीं बना है तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और जानिएगा कि किस किस को यह लाभ मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब भी ज़रूर करके जाइएगा। स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत जिले के छः ब्लॉकों में करोड़ों की लागत से दो लाख पैंतीस हज़ार व्यक्तिगत शौचालयों का निर्माण हुआ है। छूटे पात्रों को लाभ देने के लिए वर्ष 2021 में आवेदन मांगे गए थे। इसमें हज़ार से अधिक लोगों ने आवेदन किया था। 2022 में आवेदन की संख्या अधिक होने पर लाभार्थियों की संख्या में डेढ़ हज़ार के से बढ़कर के बावन सौ कर दी गई थी। यानी कि 2021 में जो आवेदन मांगे गए थे उसमें बत्तीस हज़ार लोगों ने आवेदन किया था और 2022 में आवेदन की संख्या अधिक होने पर लाभार्थियों की जो संख्या है वह डेढ़ हज़ार से बढ़ा कर के पाँच हज़ार दो सौ कर दी गई थी। ब्लॉकों से सत्यापन होने पर विभाग ने पाँच हज़ार दो सौ लाभार्थियों के खातों में दो चरणों में बारह हज़ार रुपये भेजे। बत्तीस हज़ार आवेदकों में मात्र पाँच हज़ार को ही लाभ मिल सका। इससे बड़ी संख्या में पात्र योजना से वंचित रह गए। इसको लेकर विभाग ने प्रस्ताव शासन को भेजा है। इसमें दिव्यांग, गरीब, विधवा सहित अन्य भी शामिल रहे हैं। यानी कि जो विभाग को प्रस्ताव भेजा है उसमें दिव्यांग, गरीब और विधवा भी शामिल हुई हैं। शासन ने विभाग के प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। इससे वित्त वर्ष 2023-24 में 9,690 एकल शौचालयों का निर्माण होगा। यानी कि 2023-24 में जो 9,690 शौचालय बनाए जाएंगे उसमें दिव्यांग, विधवा और अन्य गरीब व्यक्तियों के भी शौचालय बनाए जाएंगे। शुरुआती दौर में सात हज़ार लाभार्थियों का सत्यापन होने पर पहली किस्त की रकम भेजी गई। अब ढाई हज़ार का सत्यापन पूरा होने पर एक करोड़ इकसठ लाख चालीस हज़ार रुपये की धनराशि भेजी जाएगी। जिला समन्वयक स्वच्छ भारत मिशन की जो अधिकारी हैं सरोज पांडे जी, उन्होंने बताया है कि दूसरे चरण में नौ हज़ार छः सौ नब्बे एकल शौचालयों का लक्ष्य मिला है। करीब सात हज़ार के खाते में पहली किस्त जा चुकी है। दो हज़ार छः सौ नब्बे का सत्यापन पूर्ण हो चुका है। अब उनके खाते में भी किस्त का जो पैसा है वह भेजा जाएगा। यानी कि जो पहले पैसा भेजा गया था वह सात हज़ार के खाते में भेजा गया था पहली किस्त का, और दो हज़ार छः सौ नब्बे का सत्यापन पूरा हो चुका है। उनके खाते में भी पहली किस्त का पैसा भेजा जाएगा और दो किस्तों में यह बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे, जिसमें दिव्यांग, विधवा और अन्य गरीब व्यक्ति शामिल हैं। तो अगर आपका भी शौचालय अभी तक नहीं बना है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और आपको भी शौचालय बनाने के लिए बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे, जो स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत शौचालय बनाए जाते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर comment जरूर करिएगा।